राम राम दोस्तों, मैं हूं अंकित सिंह। देखिए, कांग्रेस का जो पार्टी है उस पार्टी का चार अकाउंट को फ्रीज कर दिया गया है। ये फ्रीज aaykar vibhag ने करा है। कांग्रेस के एक नेता और कांग्रेस के कोषाध्यक्ष अजय माकन, अजय माकन ने ये कहा कि हमारे पास अब बिजली के बिल भरने के भी पैसे नहीं मौजूद हैं। उन्होंने ये कहा कि हमारे नेता लोगों को पैसा देने के लिए हमारे पास पैसा ही नहीं है, क्योंकि हमारा अकाउंट फ्रीज कर दिया गया है। और ये अकाउंट फ्रीज का जो उन्होंने बताया, तो उस समय ये भी कहा कि देश का सबसे बड़ा ऑपोजिशन कांग्रेस ही है, जो कि बीजेपी से लड़ेगी। और इस वक्त फ्रीज होना, इलेक्शन के टाइम पे आकर के अकाउंट का, कांग्रेस के अकाउंट का फ्रीज होना, ये तो खिलवाड़ हो सकता है। आप समझ रहे हैं किस ओर इशारा कर रहे थे। देखिए, पूरा मामला समझिए। और क्या सच में कांग्रेस के पास पैसे नहीं बचे हैं, ये भी हम आपको बताएंगे। ये फ्रीज कब हटेगा, क्यों लगा है फ्रीज, ये जानना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या बीजेपी ने, यानी जो केंद्र की सरकार है, उसने अपोजिशन पार्टी पे प्रेशर डालने के लिए उसके पैसे को फ्रीज करवाया है? देखिए, समझिए पूरा। दरअसल जो मानक हैं, जो कांग्रेस के कोषाध्यक्ष हैं, उन्होंने बहुत सारे इल्ज़ाम लगाए हैं। उन्होंने ये कहा कि जो विपक्षी पार्टी है, सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी, उसका अकाउंट फ्रीज होना यानी पूरा देश को फ्रीज होना, इस देश में लोकतंत्र को मरना। जो पार्टी अभी सत्ता में है वो चाहती है कि हम दब जाएं। बहुत कुछ स्टेटमेंट दिया गया इसी तरीके से, ठीक है। बेसिकली आरोप ही एक तरह से लगाया गया कि हमारा केंद्र में उन लोगों का शासन है तो हमारा अकाउंट फ्रीज करवा दिया। वाकई में ऐसा हुआ है? क्या है कारण फ्रीज होने का, पहले ये हम आपको बता देते हैं और फिर कब तक फ्रीज रहेगा इस पे चर्चा करेंगे। एक बात और जान लीजिए कि aaykar vibhag ने जब फ्रीज किया है तो 210 करोड़ रिकवरी भी कांग्रेस से मांगी है, यानी पेनल्टी लगाई है। कांग्रेस को 210 करोड़ रुपए aaykar vibhag को देने होंगे, पेनल्टी है ये, जुर्माना जिसको कहा जा सकता है, वो कांग्रेस के ऊपर लग गया है। अब थोड़ा समझिए क्यों। पहले तो माकन ने, यानी कोषाध्यक्ष ने आरोप लगाए और फिर उनका यह भी कहना है कि शायद ये जो पेनल्टी है।
जो ये कार्रवाई हम पे हुई है फ्रीज करने की, वो हुई होगी क्योंकि 31 दिसंबर 2019 तक अपने अकाउंट संबंधित जो जानकारी थी वो आयकर विभाग को देनी थी, लेकिन इस जानकारी को आयकर विभाग के पास देने में कांग्रेस को 40-45 दिन का समय लग गया, अतिरिक्त समय लग गया। हालांकि आमतौर पे लोग जो जानकारी होता है वो 10-15 दिन लेट कर देते हैं, लेकिन कांग्रेस को अपनी जानकारी अकाउंट की देने में आयकर विभाग को 40-45 दिन लग गए। तो इनका कहना है कि शायद इस वजह से हम लोगों का अकाउंट फ्रीज हुआ है और पैसे पड़े हैं हम लोगों पे, मतलब फाइन पड़ा है। और भी एक आध दो मुद्दे डिस्कस किए उन्होंने कि इस वजह से भी हो सकता है। इसका तात्पर्य ये है कि गलती तो हुई है, ये तो ये भी मान रहे हैं, ये तो कांग्रेस के नेता जो कि कोषाध्यक्ष हैं ये भी मान रहे हैं कि गलती तो हुई थी हमसे। तो फिर ये राजनीतिकरण जो आरोप लगा रहे हैं कि लोकतंत्र का खतरा, भारत का फ्रीज हो जाना क्योंकि कांग्रेस विपक्षी का फ्रीज हुआ है, तो ये सब तो बस एक दिखावा मात्र है ना। जब गलती अपने से मानी जा रही है कि शायद इस वजह से हुआ होगा, इसका मतलब आपने गलती किया और आयकर विभाग ने आप पे कार्रवाई की, तो फिर ये बोलने का क्या है तात्पर्य कि लोकतंत्र को खतरा हो गया। कोई भी अगर कोई गलत काम करेगा, किसी भी वजह से कुछ होगा, अब रेड लाइट आप जंप कर दोगे तो फाइन तो पड़ना ही है, तो फिर रोना क्या जो कांग्रेस अभी रो रही है, कांग्रेस के नेता ये रो रहे हैं। अब हम आते हैं कि क्या ये फ्रीज फ्रीज रहेगा, मतलब हरदम के लिए फ्रीज रहेगा? तो ये अभी अनफ्रीज कर दिया गया है। कैसे हुआ है वो भी हम आपको बताते हैं। देखिए, कांग्रेस की ओर से आईटी ट्रिब्यूनल के वरिष्ठ वकील जो हैं विवेक तनखा, इन्होंने अपना पक्ष रखा और कहा कि हम कांग्रेस के हैं और कांग्रेस का ये फ्रीज हुआ है अकाउंट, इलेक्शन आ गया है और हमारे पास पैसे नहीं हैं, अपनी मजबूरियां सुनाई, जिस पे अभी इनका अकाउंट जो कांग्रेस का फ्रीज हुआ था उसको अनफ्रीज कर दिया गया है। लेकिन ये बुधवार तक अनफ्रीज किया गया है। बुधवार तक कांग्रेस कुछ भी उसमें से पैसे निकाल डाल सकती है, लेकिन बुधवार को फिर से सुनवाई होगी और उसके बाद सब फाइनल होगा कि क्या होगा। 210 करोड़ जो फाइन भरना है वो भरेगी कांग्रेस या नहीं भरेगी, सब कुछ उसी समय तय होगा।
यानी सब कुछ अगर हम लोग देखें तो congress की गलती थी, ये उनके अकाउंटेंट यानी वो मानते हैं नेता, लेकिन फिर भी फ्रीज हो गया तो मोड़ दिया धारा को मोदी और बीजेपी पे कि केंद्र में वो है उसी की वजह से हुआ होगा। गलती आपने करी है तो फिर तो होना ही था ना। हालांकि अब तो अनफ्रीज भी हो गया, मतलब गजब बात है, गलती अपनी फिर भी दूसरे पे थोड़ा सा तो छींटा डाल ही देना है, मुझे ऐसा लग रहा है। खैर आप लोग इस बारे में क्या सोचते हो बताओ और जुड़े रहिए। राम राम, मैं हूं अंकित सिंह।